Hello friends, welcome to wit above par. तो आई होप कि आपका वीकेंड बहुत अच्छा रहा हो एंड कल से जो नया हफ्ता शुरू हो रहा है मार्केट्स के अंदर वो बहुत अच्छा रहे। एंड जिस तरीके से फ्राइडे को यानी कि लास्ट फ्राइडे को मार्केट ने सेकेंड हाफ में एक ब्रेकआउट दिखाया था, वैसा ब्रेकआउट कंटिन्यू रहे और मार्केट नई ऊंचाइयों तक पहुंचता हुआ दिखाई दे। तो दोस्तों इस वीडियो में जानने की कोशिश कर रहे हैं कि nifty और BANK NIFTY किस तरीके के अब सिग्नल्स दिखा रहे हैं, मैक्रो फैक्टर्स क्या कह रहे हैं, मार्केट अब इन सारी मुश्किलों को जूझते हुए 18,100 के ऊपर आकर स्टेबल हुआ है तो कहां तक जा सकता है। चलिए सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बता देता हूं। Background in the sense previous week क्या हुआ, nifty के अंदर 330 पॉइंट्स की तेजी रही, जो परसेंटेज टर्म्स में 1.86% की तेजी हो जाती है। ठीक है, अब जो मेजर इवेंट था लास्ट वीक वो था फ्राइडे को ही यूएस जॉब्स डेटा का। यूएस जॉब्स डेटा आया है बहुत अच्छा, यानी कि 2 लाख जॉब्स जो है, 2 लाख जॉब्स वहां पर एस्टिमेशन था कि वो ऐड होंगी, लेकिन एक्चुअली में 2.61 लाख जॉब्स वहां पर ऐड हुई है, यानी कि इकोनॉमी अच्छा कर रही है, इकोनॉमी अच्छा कर रही है तो एक बार के लिए वहां पर स्टॉक मार्केट ने उसको welcome किया और इस तरीके से वहां पर लास्ट फ्राइडे को बहुत अच्छी तेजी बनती हुई दिखाई दी। अब ये जो बात है, ये जो डेफिनेशन है, ये सारे के सारे लोग आपको कहते हुए दिखाई देंगे, बट I believe कि वहां पर ऐसी सिचुएशन नहीं है। देखिए जॉब्स अच्छी आना यानी कि जॉब्स बढ़ना उनकी इकोनॉमी में सीधे सीधे संकेत दे रहा है कि इन्फ्लेशन वहां पर कूल ऑफ नहीं होगा। ठीक है, पहले भी हमने यही देखा था। तो अगर इन्फ्लेशन कूल ऑफ नहीं होगा तो यूएस फेड अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट को बढ़ाना जारी रखेगा, यानी कि बॉन्ड यील्ड बढ़ती रहेंगी, बॉन्ड यील्ड बढ़ेंगी तो स्टॉक मार्केट इसी तरीके से गिरता हुआ दिखाई देगा। तो फिर क्या कारण था कि फ्राइडे को वहां पर इतनी बड़ी तेजी आई? तो मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि आपने देखा होगा कि फ्राइडे के अलावा अगर पूरा हफ्ता देखेंगे मार्केट्स के अंदर यूएस में बहुत बड़ी गिरावट थी। ठीक है, बहुत ज्यादा बड़ी गिरावट थी। एंड I believe, मुझे ऐसा लगता है वहां का डेटा पॉइंट देखते हुए अगर आप वहां के मार्केट्स को ट्रैक करते हैं तो वो एक शॉर्ट कवरिंग रैली थी। मतलब लोगों ने ये चीज अच्छा समझा कि ज्यादा बेटर है कि सैटरडे एंड संडे को पोजीशन कैरी करने के बजाय हम प्रॉफिट बांध के वहां से चलें, सो that कि हमारे पास जो पूरा ये हफ्ता प्रॉफिटेबल रहा है, खासकर मार्केट को शॉर्ट करने वालों का, वो अपने प्रॉफिट को लेके जा सकें घर पे। तो मेरा मानना यह है कि वो सिर्फ एक शॉर्ट कवरिंग रैली थी, वो कोई बहुत बड़ी खुश बात नहीं थी जिसकी वजह से मार्केट एक जंप अप दिखा सके। तो यूएस फेड तो चाहती ये है कि इन्फ्लेशन कंट्रोल हो, और उसके लिए देखिए अगर ये डेटा आ रहा है कि वहां पर जॉब्स बहुत बढ़ गई हैं तो उनके लिए वो डेटा अच्छा नहीं है, यानी कि वो एक हॉकिश कमेंट आगे भी दे सकते हैं, एक हॉकिश इंस्टेंस आगे भी बरकरार रख सकते हैं। ये चीज हमें बहुत अच्छी तरह पता है। अब लास्ट टाइम क्या हुआ है, nifty में मैं पर्टिकुलर बता रहा हूं क्योंकि आप वीकली चार्ट देख रहे थे तो वीकली चार्ट के ऊपर एक अच्छी बुलिश कैंडल आपने बनते हुए देखी है। तो ये सिग्नल क्या है, आप देखिए ये जो एरिया है this is basically an area of rejection, ठीक है। यहां पर हमेशा आते ही nifty के ऊपर सप्लाई आ जाती है। प्रीवियसली यहां पर आपने देखा, ठीक है, मार्केट गिर गया, उसके बाद यहां पर भी दो अटेम्प्ट तो ले चुका, एक अटेम्प्ट ये, एक अटेम्प्ट ये, एंड ये थर्ड अटेम्प्ट में एक्चुअली अभी तक क्रॉस नहीं किया है। ये जो रेजिस्टेंस का एरिया है, जो सप्लाई एरिया है, इसको अभी तक nifty ने क्रॉस नहीं किया है। वंस ये क्रॉस करेगा तभी यहां पर ब्रेकआउट आएगा, ठीक है। ये हम लोग वीकली चार्ट्स पर देख रहे हैं। अब 18,000 की पहले हमें तलाश थी तो 18,000 डिसाइसिवली nifty ने रिगेन करे। फिर उसके बाद 18,100 की तलाश थी, वो भी nifty ने रिगेन करे डिसाइसिवली सस्टेनेबल बेसिस पर। Now we are heading आगे की तरफ। हम लोग ये देख रहे थे कि जो ये रेजिस्टेंस है 18,350 का, क्या ये निकल पाएगा? तो एक्चुअली क्या हुआ, 18,180 पर आकर एक स्टिफ रेजिस्टेंस मिलने लगा nifty को, ठीक है। तो अब हम लोग देख रहे हैं कि 18,180 के अबव यानी कि 18,200 के ऊपर अगर सस्टेनेबिलिटी आती है, कोई इस टाइप की पॉजिटिव कैंडल बनती है, देन यहां पर लॉन्ग किया जाएगा nifty को। अदरवाइज अभी आपको कॉशियस, कॉशियसली यहां पर अपनी मूव्स को बना के रखना है एंड उसी हिसाब से आपको स्ट्रैटेजी बनानी है। तो ये वीकली चार्ट के हिसाब से जो एनालिसिस आ रहा है ये आपको समझना चाहिए, ठीक है। अभी हम लोग इसके शॉर्टर टाइम फ्रेम पर भी चलेंगे, लेकिन ऑल टुगेदर सबसे पहले मैं BANK NIFTY दिखा देता हूं। BANK NIFTY में सिचुएशन क्या है कि बहुत अच्छे गेन्स बने। लास्ट वीक हमने देखा एसबीआई ने जबरदस्त तरीके से परफॉर्मेंस दिखाई, लगातार 2 से 3 दिन तो ऐसे रहे जब नई 52 वीक हाई पर रहा। फिर उसके रिजल्ट आए तो रिजल्ट इतने शानदार आए हैं कि वो रैली आगे भी कंटिन्यू हो सकती है। लेकिन क्या याद रखना है कि यहां पर वीकली चार्ट पर बनी है एक परफेक्ट डोजी कैंडल। अब ये परफेक्ट डोजी कैंडल क्या होती है, ये बनी है एक एक्चुअली में एक अप ट्रेंड के बाद में, और ये एक इनडिसाइसिव कैंडल है, लेकिन जनरली इस कैंडल के अकर होने के बाद में इसका प्रीवियस ट्रेंड जो होता है वो रिवर्स हो जाता है, यानी कि ये जो स्विंग बना था इस स्विंग के नीचे आने के चांसेस बनेंगे। तो मेरे हिसाब से वीकली चार्ट्स के ऊपर डोजी कैंडल है तो मैं ऑल टुगेदर BANK NIFTY से यहां पर कोई ज्यादा उम्मीद नहीं रखने वाला हूं, ठीक है। यहां पर मेरा मूव nifty के लिए ज्यादा प्ले, प्लेफुल रहेगा कि मुझे nifty के अंदर ज्यादा प्ले करना है, बट BANK NIFTY एक्चुअली में इस रेजिस्टेंस एरिया पर यानी कि 41,800 के ऊपर आकर वापस से रेजिस्टेंस दिखाने लगा है। एक तो ये रेड कैंडल और एक फिर ये डोजी कैंडल की फॉर्मेशन क्लियरली बता रही है कि यहां पर एक बहुत बड़ी अपसाइड अभी इमीडिएटली हमें नहीं देखने को मिल सकती। लेट्स से किस टाइप का मूव आगे रहता है, लेकिन फिलहाल वीकली चार्ट से हम लोग ये एनालिसिस कर पा रहे हैं। नाउ अगेन मैं आता हूं हमारे nifty के ऊपर, डेली चार्ट्स के ऊपर देखेंगे कोई बहुत ज्यादा यहाँ पर चीजें ऐसी नहीं समझ में आएंगी। मैं सीधे आपको 15 मिनट कैंडलस्टिक चार्ट पर लेके चलता हूं और 15 मिनट कैंडलस्टिक चार्ट पर जब आप देखेंगे तो क्लियरली एक चीज फाइंड आउट कर पाएंगे कि 3 दिन पहले nifty की ही वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक फॉलिंग चैनल पैटर्न के अंदर nifty काम कर रहा है, ठीक है, और फॉलिंग चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट होता है, यानी कि उसका जो रिजल्टेंट होता है वो एक अप ट्रेंड के अंदर होता है। तो देखिए इस डिसाइसिव, इस रेजिस्टेंस लाइन को जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, डिसाइसिवली इसको लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर यानी कि 4 तारीख को यहाँ पर मिड सेशन के बाद में nifty ने क्रॉस कर दिया एंड उसके बाद आप देखिए कितनी शानदार रैली आई है। ऑल टुगेदर अगर आप देखें 18,040 के लेवल से एंड 18,130 के लेवल अटेन होते हुए दिखाई दिए। यानी कि अगर मैं इसको टर्म्स में देखूं तो ऑलमोस्ट 90 पॉइंट्स की तेजी, ऑलमोस्ट 100 पॉइंट की तेजी लास्ट के आ, कुछ घंटों में आई है और सस्टेनेबल बेसिस पर डे हाई के ऊपर क्लोजिंग हुई है। यानी कि शॉर्टर टर्म में हम लोग ये कह सकते हैं कि हमारे पास जो ये एक ट्रेंड चल रहा था बाइंग ट्रेंड, इसके अंदर एक पुल बैक आया। ये जो डाउनवर्ड मूव आपने देखा ये एक पुल बैक था और ये पुल बैक कहीं ना कहीं ओवर हो चुका है। ये इसके बेस लेवल आपको दिखाई दे रहे हैं। इस बेस को क्रिएट होने के बाद में nifty ने वापस से अपसाइड दिखा दी है। तो मेरे हिसाब से nifty यहां से अपसाइड के अंदर जाना शुरू करेगा एंड मुझे ऐसा लगता है कि शायद 18,180 के लेवल ब्रेक हो सकते हैं। लेकिन हमें ये चीज डिफाइन जरूर करनी होगी अपनी ट्रेडिंग के अंदर कि अगर हमें पोजीशन कैरी ऑन करनी है, यानी कि ओवरनाइट अगर हम लोग पोजीशंस लेके जा रहे हैं तो 18,180 क्रॉस होना चाहिए क्लोजिंग बेसिस पर। अदरवाइज इंट्राडे में तो ये क्लोज डेफिनेटली हो सकता है। 18,127 के ऊपर हमारी क्लोजिंग यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो <clears throat> ये चीज समझ में आ रही है। अब यहाँ पर हमें ट्रेड कैसे करना है वो भी जरा देख लेते हैं, लेकिन इस बार तो काफी सिंपल हो गया हमारा हिसाब, क्योंकि हमें इंडिकेशन मिल रहा है कि हाँ nifty के अंदर एक पॉजिटिव मूव वापस से बन गया है। तो देखिए nifty अपसाइड में जाएगा तो सबसे पहला रेजिस्टेंस उसको ये दिखने वाला है, ठीक है, वही 18,180। अगर फ्लैट ओपन होता है, दो तरीके से मैं आपको यहां पर समझाता हूं कि अगर ये फ्लैट ओपन हुआ, अपसाइड जा रहा है, तो हम यहां पर इमीडिएटली एग्रेशन में कॉल ऑप्शन बाय नहीं करेंगे, ठीक है। हम लोग कब बाय करेंगे? अब ये भी बात सही है कि देखिए जब यहां पर एक बार ये रेजिस्टेंस है, दूसरी बार ये रेजिस्टेंस है और तीसरी बार जब ये अप्रोच कर रहा है तो एक deep draw down draw down दिखाने के बाद ये अपसाइड में जा रहा है, तो यहां पर ये रेजिस्टेंस फेस जरूर करेगा और उसके बाद नीचे आके तब ये क्रॉस करे, यानी कि क्या हो रहा है, पॉजिटिव प्राइस एक्शन अगर बन रहा है तब मैं यहां पर कॉल ऑप्शन बाय करूंगा एटीएम के अंदर एंड डेफिनेटली फिर मुझे यहां से तकरीबन 70 टू 80 पॉइंट्स का टारगेट आराम से मिलता हुआ नजर आ जाएगा। यानी कि उस कंडीशन के अंदर मैं 18,250 से लेके 270 तक के टारगेट इंट्राडे में डेफिनेटली देख पाऊंगा, जो मुझे I think मेरे पूरे जो दिन का ट्रेडिंग होगा वो यहां पर मैं कंप्लीट कर सकता हूं अगर इसका 50% भी मैंने यहां से ले लिया तो।
इन केस अगर ये फ्लैट ओपन खुल के नीचे की तरफ जा रहा है, याद रखिएगा यूएस फ्यूचर सुबह क्या शो कर रहे होंगे वहां से डिफाइन होगा कि ये फ्लैट ओपन हो रहा है या फिर गैप के साथ ओपन हो रहा है। हम लोग एक पॉजिटिव सिनेरियो के अंदर एंटर जरूर कर रहे हैं, लेकिन सुबह यूएस फ्यूचर और एसजीएक्स nifty का रोल सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर ये फ्लैट खुल के नीचे जा रहा है तब यहाँ पर देखिए मैं इमीडिएटली पीई बाय कर सकता हूँ। उसका रीजन क्या है कि मेरे पास में जो सपोर्ट लेवल्स हैं वो एटलीस्ट इन लेवल के आसपास आते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि 18,000 और 20 के आसपास के लेवल है जो सपोर्ट की तरीके से एक्ट होते हुए दिखाई देंगे। तो फ्लैट खुला, कुछ टाइम यहाँ बिताया और उसके बाद नीचे की तरफ आ रहा है, तो अगेन मैं ये समझता हूं मुझे एटलीस्ट 100 पॉइंट्स के यहाँ पर पकड़ने का मौका मिलेगा। इस लेवल तक जरूर nifty आएगा, उसके बाद यहाँ पर कोई अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है। तो फ्लैट सिचुएशन बहुत ईजी होगी आइडेंटिफाई करने के लिए कि आपको करना क्या है। अब बात कर लेते हैं गैप्स की। अगर गैप क्रिएट हो गया अपसाइड के अंदर और गैप क्रिएट हुआ देखिए 18,180 के ऊपर, तो मैं क्या करने वाला हूं कि मैं पहले वेट करूंगा क्योंकि अपसाइड जाते वक्त ये नीचे जरूर आएगा, ठीक है, नीचे आएगा। यहां पर अगर ये सपोर्ट ले रहा है फिर ऊपर जा रहा है तो मैं यहां पर कॉल ऑप्शन बाय करूंगा क्योंकि ये सस्टेन हो जाएगा। लेकिन अगर ये एक्चुअली में नीचे आ जाता है देन डेफिनेटली मैं यहां पर कॉल ऑप्शन बाय नहीं करूंगा और मैं पुट ऑप्शन भी बाय नहीं करूंगा क्योंकि इमीडिएटली देखिए फिर यहां पर एक सपोर्ट जोन है। तो मैं वेट करूंगा कि क्या ये सपोर्ट एरिया नीचे की तरफ निकल पा रहा है, इस एरिया के नीचे जाकर मैं ट्रेड लेने वाला हूं। एंड जो मेरे एरियाज होंगे तकरीबन 18,100 के, 18,100 अगर डिफेंड हो गए तब तो मैं यहाँ पर पुट ऑप्शन नहीं लूंगा, लेकिन अगर ये नीचे की तरफ ब्रीच हो गए तो मैं यहाँ पर पुट ऑप्शन लूंगा। क्लियर मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। इनकेस अगर ये गैप डाउन ओपन हो जाता है तो गैप डाउन में अगेन मुझे देखना है कि 18,020 इसके नीचे गैप डाउन हो रहा है क्या, कि अगर यहां ये गैप डाउन होता है, एक बड़ी गैप डाउन मुझे मिलती है तो इमीडिएटली नीचे जाते वक्त ये इन लेवल पर सपोर्ट ले सकता है जो 17,960 के हैं, यहां से सपोर्ट लेके अपसाइड जाने की कोशिश करेगा और यही level as a resistance act होने चाहिए। अगर ये रेजिस्टेंस बनता है और नेगेटिव प्राइस एक्शन यहां पर बनता है तब मैं यहां पर पीई बाय करने वाला हूं, अदरवाइज मैं पीई इमीडिएटली बाय नहीं करूंगा बिकॉज फर्स्ट टाइम में क्रैक नहीं करेगा, लेकिन सेकंड अटेम्प्ट में ये क्रैक कर सकता है। तो मुझे यहां चेक करना है कि क्या ये ऊपर की तरफ निकाल रहा है, ब्रीच कर रहा है। अगर ये ऊपर निकाल दिया तो फिर देखिए मेरे टारगेट ये भी नहीं होंगे, मेरे टारगेट एटलीस्ट ये होने वाले हैं इंट्राडे के लिए। तो मैं डेफिनेटली और काफी फ्री माइंड से कॉल ऑप्शन बाय कर सकता हूं। इसके ठीक नीचे मैं यहां पर तकरीबन 20 से 30 पॉइंट का एसएल लगाऊंगा और मेरा पहला टारगेट होगा 18,100, ये अचीव हो जाएगा। यहां प्रॉफिट बुक करके वापस से मैं री एंट्री करने की कोशिश करूंगा अगर यहां पर भी कोई पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनता है तो, और यहां पर कुछ टाइम अगर बिता देता है तो बहुत ही अच्छी बात है। देन मैं अगला सेकंड हाफ के अंदर ये वाले टारगेट ले सकता हूं जो 18,180 के। इस टाइप की एक सिंपल स्ट्रैटेजी हमें रखनी है nifty के ऊपर। Now coming on to the bank Nifty. Bank Nifty में 15 मिनट पर चलते हैं तो यहाँ क्या सिचुएशन है देखिए।
एज जब वीकली चार्ट्स में हमें देखने को मिला है, लेकिन वीकली चार्ट का जो इंपैक्ट है देखिए वो वीकली ग्राउंड्स पर ही आएगा, इसलिए इमीडिएटली यहाँ पर हो क्या रहा है ये चीज समझने की कोशिश करते हैं। एक ट्रेंड लाइन मार्क कीजिए अपने चार्ट्स के ऊपर, ठीक है, आप लोग बिल्कुल टूल लेके मार्क कीजिए, मैंने फ्री हैंड जरूर मार्क कर रहा हूं मैं यहाँ पे। ये ट्रेंड लाइन अगर निकल जाती है तो आपको इंट्राडे में कॉल ऑप्शन बाय करने के मौके मिलेंगे। बट एक चीज याद रखिएगा, 41,300 के ऊपर BANK NIFTY है, ठीक है, 41,300 से अबव अगर हम लोग निकलते हैं तो मैक्सिमम जो टारगेट है वो आपके पास में 41,800 का ही है, क्योंकि इससे ऊपर तो निकलने का मुझे उम्मीद नहीं लग रही है कि बहुत ज्यादा तेजी बन पाएगी। तो इन बिटवीन जितने भी आपके पास में रेजिस्टेंस लेवल है ये आपके टारगेट होने चाहिए। जैसे अगर आप यहां बाय कर रहे हैं कोई भी सिचुएशन को देखते हुए, कोई भी सेटअप लगाते हुए, तो पहला टारगेट केवल fifty one thousand, forty one thousand five hundred का ही होने वाला है, इससे ज्यादा बड़े टारगेट नहीं मिलेंगे। और अगला टारगेट जो है 41,700 का होने वाला है, ये वाला। तो देखिए यहां पर सिचुएशन थोड़ी सी nifty से अलग है। यहां पर लोगों ने बहुत अच्छे गेन कमाए हैं प्रीवियसली, अगर आप देखें भले ही यहाँ पर एक डाउन ट्रेंड में गेन कमाए हो, चाहे फिर यहाँ पर रिवर्सल पे पुल बैक पे गेन कमाए हो, लेकिन अभी यहाँ पर अपसाइड में जाते वक्त बहुत छोटे-छोटे टारगेट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर स्ट्रैटेजी देख लेते हैं कि अगर यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग होता है तो इमीडिएटली पी सी ई मैं कॉल ऑप्शन बाय नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे पास में 41,500 से ठीक नीचे एक रेजिस्टेंस जोन अवेलेबल है। आप ये देखिए कितना जबरदस्त रेजिस्टेंस यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ये अपसाइड में जाए, फिर यहाँ पर टाइम बता के ऊपर अगर निकाले तो मेरा कॉल ऑप्शन बन, लेना थोड़ा सा जस्टिफाई नजर आता है। एंड उस कंडीशन में भी मेरे पास में 200 पॉइंट्स मूव का ही एक बार के लिए यहाँ पर पॉसिबिलिटी होगी, क्योंकि इस लेवल के आसपास अगर कंसोलिडेट होकर अपसाइड में निकलता है तब मैं एक बड़ा मूव एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। अनटिल अनलेस मुझे यहाँ पर 200 प्लस 200 पॉइंट का मूव देखने को मिलेगा और इससे बड़ा मूव मुझे यहाँ पर नहीं देखने को मिलता। अगर ये ये आई मीन ये फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ निकलता है तो देखिए इमीडिएट सपोर्ट है मेरे पास में यहाँ पर, ये देखिए ये वाले जो लेवल्स हैं एक सपोर्ट का काम करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है, और ये लेवल्स है 41,100 के। तो मैं इमीडिएटली एकदम से पीई ऑप्शन बाय नहीं, मतलब पुट ऑप्शन बाय नहीं करूंगा। मैं वेट क्या करूंगा कि ये 41,000 के ऊपर एक नेगेटिव प्राइस एक्शन बन जाए और ये ब्रीच कर रहा हो नेगेटिव प्राइस एक्शन के बाद में, तो मैं इमीडिएटली यहां पर पीई बाय करूंगा, ना कि मैं यहां पर पीई बाय करूंगा। एंड डेफिनेटली उस कंडीशन में मेरे पास में कोई बहुत बड़े टारगेट तो नहीं है, लेकिन फिर भी देखिए मेरे पास में 250 पॉइंट्स का गेन देखने के मौके मिलेंगे। 40,850 तक के लेवल्स मुझे इंट्राडे में देखने को मिल सकते हैं। तो इट ऑल डिपेंड्स कि डाउन साइड में जा रहा है तो ये लेवल ब्रेक हो रहे हैं कि नहीं, और अप साइड में जा रहा है तो ये वाले लेवल ब्रेक हो रहे हैं कि नहीं, उसके बाद ही हमें मौका मिलेगा ट्रेड बनाने का। इनकेस अगर गैप होता है क्रिएट तो ये लेवल मार्क कर लीजिए, 41,500 के ऊपर gap open, gap up open हुआ और थोड़ा सा अपसाइड जाएगा, इमीडिएटली रेजिस्टेंस लेके नीचे आ सकता है, ठीक है। ओपनिंग लेवल अगर यहाँ पर डिफेंड हो पा रहे हैं इट मींस कि ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अगर ये ब्रीच हो रहे हैं तब हमें वेट करना है और इस वाले पॉइंट पर आकर फिर से एक बार नेगेटिव प्राइस एक्शन बनने का इंतजार करना है। जैसे यहाँ पर नेगेटिव प्राइस एक्शन बनेगा, मुझे पूरी उम्मीद है कि यहाँ पर आपको पुट ऑप्शन लेके चलना चाहिए और आपको एटलीस्ट 300 पॉइंट्स का रन देखने को मिल जाएगा, यानी कि इकतालीस हज़ार एक सौ के लेवल्स आपको देखने को मिल जाएंगे अगर ये लेवल ब्रीच हो जाते हैं 41,500 के। तो इस तरीके से आपको स्ट्रैटेजी बनानी है। और अगर ये गैप डाउन होता है, यानी कि 41,100 के नीचे ओपन होता है, नीचे की तरफ जाता है, फिर अपसाइड में आने की कोशिश करेगा, तो यही लेवल एज अ रेजिस्टेंस की तरीके से एक्ट होंगे। ये अगर वन साइड निकाल रहा है तो मैं बिल्कुल भी यहाँ पर कोई कॉल ऑप्शन बाय नहीं करूंगा। देखिए जो गैप के बाद में ये वाले रेजिस्टेंस और सपोर्ट क्रिएट होते हैं, ये कभी भी वन गो में नहीं क्रॉस हो सकते, और इस तरीके से यहाँ पर अगर ट्रेड लेते हैं तो वो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं फेलियर होने के। तो मैं यहाँ पर वेट जरूर करूंगा कि ये नीचे की तरफ आए और फिर अगर अपसाइड में जाएगा तब मैं यहाँ पर पोजीशन बनाने की कोशिश करूंगा कॉल साइड के अंदर। अदरवाइज मैं यहाँ पर नई पोजीशंस बनाऊंगा, क्योंकि ये रेजिस्टेंस नेगेटिव प्राइस एक्शन भी बना सकता है और इस तरीके से मार्केट नीचे भी आ सकता है। तो यहां पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पर नेगेटिव प्राइस एक्शन बन रहा है कि पॉजिटिव प्राइस एक्शन बन रहा है, उसको देखना जरूरी है। ब्रीफ में बता देता हूं, जो लोग नए अभी मेरे चैनल पर आए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, देखिए मार्केट अगर इस तरीके से ऊपर जा रहा है, एक रेजिस्टेंस से अगर टकराता है, फिर नीचे आता है एंड अपने ओपनिंग लेवल से पहले ही कहीं ना कहीं सपोर्ट लेके अगर ऊपर की तरफ चलना शुरू कर दे और इस रेजिस्टेंस को जो प्रीवियसली एक रेजिस्टेंस काम कर रहा था इसको क्रॉस कर जाए, तो उसको हम लोग कहते हैं पॉजिटिव प्राइस एक्शन। कैसे कि मार्केट ने देखिए एक स्विंग लो बनाया यहां पर, लेकिन इस स्विंग लो के ऊपर निकल गया और इस रेजिस्टेंस को काट दिया, तो इसको हम लोग कहेंगे पॉजिटिव प्राइस एक्शन। तो हम यहां पर कॉल ऑप्शन बाय कर लेते हैं, ठीक है, और फिर हमें एक अच्छा टारगेट मिलता है। वहीं अगर मार्केट नीचे की तरफ गिर रहा है, ठीक है, एक सपोर्ट से टकराया, सपोर्ट ये सपोर्ट एरिया है, सपोर्ट से टकराने के बाद फिर ऊपर गया और थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद में फिर नीचे की तरफ आ रहा है, it means कि ये वाला सपोर्ट ब्रेक हो सकता है और ये सपोर्ट अगर ब्रेक हो जाए तो हम लोग इसको कहते हैं नेगेटिव प्राइस एक्शन, ठीक है। और इस नेगेटिव प्राइस एक्शन में जब ये क्रॉस नीचे की तरफ हो रहा हो तब कंफर्मेशन होता है कि आप पुट ऑप्शन बाय कर सकते हो एंड यहां पर इस लाइन के ठीक ऊपर आपको स्टॉप लॉस लगाना होता है। और इट ऑल डिपेंड्स कि nifty में अगर आप ले रहे हो तो मैं जनरली 20 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखता हूं, BANK NIFTY में अगर आप ट्रेड ले रहे हो तो ऑलमोस्ट 40 टू 50 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस रखता हूं। इस वक्त की जो सिचुएशन है, टारगेट छोटे छोटे लें तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि मार्केट किस तरीके से घूम जाए पता नहीं चलता है। तो ये ज्यादा कन्वीनियंट सिचुएशंस होती है nifty BANK NIFTY के लिए। This is all about the price action. अब एफ I S और डी I की पोजीशन देखते हैं, लास्ट डे पे क्या रही है। फोर्थ ऑफ NOVEMBER को 1436 की बाइंग करी है एफ I S ने, 550 की सेलिंग करी है डी I S ने। तो अगेन सिग्नल मिल रहा है कि मार्केट के अंदर कोई बहुत बड़ा डाउन साइड नहीं है। एफ I S अगर बाइंग कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर कूल ऑफ रहना चाहिए, कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आप आगे की तरफ कंटिन्यू कर सकते हैं। नाउ अब हम लोग देखिए चलते हैं, आ, बात कर लेते हैं कि किस टाइप की सिचुएशंस दिखाई दे रही हैं OPTION CHAIN के ऊपर। तो दोस्तों हमारे पास एक्सपायरी है टेंथ ऑफ NOVEMBER की। अब यहाँ पर अगली जो वीकली एक्सपायरी है एंड एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि कमिंग थर्सडे को यूएस इन्फ्लेशन डेटा भी आने वाले हैं।
तो इसलिए देखिए जो मैंने अभी आपसे बात कही वीडियो की स्टार्टिंग में कि जो तेजी बनी है लास्ट डे पर यूएस के अंदर वो एक शॉर्ट कवरिंग हो सकती है, और अगर वो तेजी वाकई में हुई यानी कि वो पोजीशन एक्चुअली में शॉर्ट कवरिंग की ना होकर लॉन्ग बिल्डअप की हुई तो यूएस इन्फ्लेशन का असर फिर मार्केट पर नहीं पड़ने वाला, यानी कि मार्केट उसके ऊपर चलना शुरू करेंगे एंड यूएस इन्फ्लेशन को भी ओवरकम कर जाएंगे। लेकिन अगर वो वाकई में शॉर्ट कवरिंग था तो यूएस इन्फ्लेशन जैसे जैसे नजदीक आएगा उसकी डेट थर्सडे वाला दिन, तब आपको मार्केट के अंदर पोजीशन हल्की होती हुई दिखाई देंगी। तो इसको याद रखिएगा, ये मार्केट के ऊपर एक बहुत नेगेटिव इंपैक्ट भी डाल सकता है। अब देखिए फिलहाल इस चीज को समझते हैं कि 18,100 के ऊपर एक लाख तीन हजार कॉन्ट्रैक्ट्स का हुआ ही है एंड एग्जैक्टली अगर आप देखें तो ये आईटीएम स्ट्राइक प्राइस है, ठीक है। और क्योंकि वो था वीकली एक्सपायरी का पहला दिन फ्राइडे जब ये पोजीशंस बनी है, या फिर मैं कह दूं 45,000 पोजीशंस तो उसी दिन ऐड हुई हैं, तो मेरे हिसाब से लोगों ने वेट करना सही समझा है। लोग ये समझते हैं कि देखिए अभी यहां से आ, अपना लॉस बुक नहीं करना चाहिए और उनको लगता है कि 18,100 शायद इस वीक के लिए एक स्टिफ रेजिस्टेंस होगा एंड इसके नीचे ही मार्केट कहीं ना कहीं क्लोज होने की कोशिश करेगा। इसीलिए यहां पर एक लाख तीन हजार कॉन्ट्रैक्ट्स का आउटस्टैंडिंग हुआ ही पहले ट्रेडिंग सेशन पर वीकली एक्सपायरी के देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर ये लोग सही हैं तो फिर यहां से मार्केट नीचे की तरफ स्लिप हो सकता है, बट इन केस अगर ये गलत साबित होते हैं तो शॉर्ट कवरिंग होगी एंड उस कंडीशन में अगर आप देखिए 18,200 एक स्टिफ रेजिस्टेंस होना चाहिए जहां पर 86,000 कॉन्ट्रैक्ट्स का हुआ ही है और एक्चुअली में चार्टिकली भी अगर आप देखें ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। तो 18,200 के ऊपर अगर सस्टेनेबिलिटी बनी, 15 मिनट कैंडलस्टिक चार्ट पर कोई भी ब्रेकआउट आया और ऐसी सिचुएशन बनी कि वहां पर बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बन रही है, तब ये लोग शॉर्ट कवरिंग करेंगे एंड उस कंडीशन में मैं समझता हूं 18,300 तक के भी लेवल्स आपको इंट्राडे में देखने को मिल सकते हैं जहां पर 87,000 कॉन्ट्रैक्ट्स का हुआ ही है। और अगर हम लोग बात करें डाउनसाइड में तो डाउनसाइड के अंदर 18,000 के ऊपर एक बहुत ही जबरदस्त सपोर्ट क्रिएट है। एक लाख अड़सठ हजार कॉन्ट्रैक्ट्स यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं जिसके अंदर 78,000 कॉन्ट्रैक्ट्स का ओआई गेन हुआ है last week last trading session पर ही। तो I believe कि 18,000 से नीचे निकलना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा एंड मार्केट के अंदर एक कोई बहुत बड़ा मूव भी या फिर बहुत बड़ी वोलैटिलिटी हम लोग शायद ना एक्सपेक्ट करें। मार्केट में शुरुआत में जो मूव आएगा एक घंटे के बाद में वो फिर उसी तरीके से साठ सत्तर अस्सी पॉइंट या मैक्सिमम सौ पॉइंट के अंदर एक लिमिट में काम होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो 18,000 नीचे का सपोर्ट है, 18,200 अपसाइड में एक रेजिस्टेंस लेवल है, बट ये ब्रेक अगर होता है तो 18,300 तक का भी nifty आपको देखने को मिल सकता है। This is all about Nifty. अब हम लोग बात करते हैं BANK NIFTY की, तो BANK NIFTY पर चलते हैं। देखिए BANK NIFTY पर हमारे पास इकतालीस हजार ढाई सौ के ऊपर, इकतालीस हजार दो सौ पचास के आसपास की जो ये वीकली आई मीन क्लोजिंग आ रही है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर, इसके अबव अगर आप देखें 41,500 is acting as a psychological level, एक लाख से ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, 50% ऑलमोस्ट वहां पर बिल्डअप जो हुआ है वो लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर हुआ है। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप कॉल ऑप्शन बाय कर रहे हैं इकतालीस हजार एक सौ से एक सौ के ऊपर, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, तो आपको मूव कितने पॉइंट्स का मिल रहा है? आपको मैक्सिमम 400 पॉइंट का मूव मिल रहा है और उस 400 पॉइंट में भी आपको 200-200 पॉइंट के ट्रांचेस बनाने चाहिए, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो फिर 200 पॉइंट अपसाइड में जाकर एक नेगेटिव प्राइस एक्शन बन सकता है। इसलिए 41,500 के ऊपर ही कोई अगला मूव यहाँ पर डिसाइसिव हम लोग देख रहे हैं अपसाइड के अंदर, तो ये होने वाला है एक रेजिस्टेंस कल के लिए। नाउ, अगर हम लोग पुट साइड में देखें तो 41,100 हमारे पास चार्ट्स के हिसाब से एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, लेकिन अगर आप देखें साइकोलॉजिकली forty, forty one thousand के ऊपर 71,000 कॉन्ट्रैक्ट्स का हुआ है यहाँ पर build, I mean total outstanding हुआ ही है, जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर रहा है। यानी कि 41,100 अगर टेस्ट होता है तो मोस्ट प्रॉब्ली चांसेस हैं कि 41,000 भी टच होते हुए नजर आए। तो आपकी जो अल्टीमेट रेंज है डाउन साइड में वो 41,000 रहने वाली है कल के लिए। तो I believe ये सिचुएशंस हैं जो मार्केट को इंपैक्ट कर सकती हैं। अब ये सारी बातें हो गई हमारे पास में टेक्निकली डेटा, ऑप्शन चेन का डेटा, मैक्रो फैक्टर्स के अंदर इंपॉर्टेंट की इन्फ्लेशन डेटा आ रहा है एंड यूएस मार्केट किस तरीके से आपको जंप अप होते हुए दिखाई दिए थे। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो की पॉइंट्स है, वो चीज दिमाग में रखनी चाहिए and back of the mind आपके चलती रहनी चाहिए कि मार्केट एंड ऑल ओवर जो ग्लोबल इकोनॉमी है वो उस वर्ज पर है जहां पर बहुत ज्यादा वल्नरेबिलिटी है स्टॉक मार्केट्स को लेके, क्योंकि सिर्फ यू, यूक्रेन और रशिया का वॉर नहीं चल रहा है। अगर आप ग्लोबली न्यूज देखेंगे तो नॉर्थ कोरिया की तरफ से भी कुछ इनिशिएशन हो रहा है जापान के अगेंस्ट, या आप कह सकते हैं या साउथ कोरिया के अगेंस्ट, जहां पर प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस देखने को मिल रही हैं। तो अगर ऐसी कोई ट्रायंगल बनता है कि जिसमें ऑलरेडी रशिया था, ऑलरेडी यूक्रेन तो था, एक फ्रंट था, उसके अगेंस्ट जो नाटो कंट्रीज थी या उसके अगेंस्ट जो आई मीन यूएसए था, वो अगर बेसिकली एक दूसरा फ्रंट खोल देता है तो पूरी दुनिया के अंदर एक ट्रायंगल सिचुएशन बन जाएगी एंड उसकी वजह से और भी ज्यादा वर्सन कंडीशन हमें इकोनॉमीज की देखने को मिल सकती है। तो जो स्टफ रेजिस्टेंसेस अभी बने हुए हैं स्टॉक मार्केट के अंदर, भले ही वो इंडियन स्टॉक मार्केट हो या यूएस के अंदर हो, वो और भी बड़ी तरीके से एक्ट हो सकते हैं, मार्केट वहां से काफी तेजी से नीचे आ सकते हैं। तो हमें क्या करना है अभी आपको समझना चाहिए कि ओवरऑल सारी सिचुएशंस को देखते हुए this is not the right time to invest. ये बिल्कुल भी सही टाइम नहीं कि आप इन्वेस्ट करें, क्योंकि मार्केट गिरे ही नहीं है। ठीक है, अब मार्केट जो है टाइम करेक्शन के अंदर है। मार्केट 18,600 का एक हाई लेवल है और इस वक्त 18,200 के आसपास हम लोग हैं। हमने जो मैक्सिमम करेक्शन देखा है जून में 15,200 तक का देखा है इस पूरे के पूरे साल में, तो अभी तक मार्केट इंडिया में गिरे नहीं है। तो ये बिल्कुल भी सही टाइम नहीं है कि आप इन्वेस्टिंग करें। मेरे हिसाब से मैक्सिमम आप एक हफ्ते की पोजीशन कैरी फॉरवर्ड कीजिए। ऑप्शंस के अंदर अगर आप ट्रेड कर रहे हैं, ऑप्शंस में ट्रेड कीजिए, यानी कि ऑप्शंस में एंट्री लीजिए और ऑप्शन से एग्जिट लीजिए हफ्ते भर के अंदर अंदर, अगर आप इंट्राडे नहीं भी करना चाहते हैं तो। लेकिन कोई बड़ी पोजीशन किसी स्टॉक में बनाना वो बिल्कुल सही नहीं होगा। या तो आप बहुत स्ट्रॉन्ग चार्ट्स पढ़ते हो एंड चार्ट्स के हिसाब से पोजिशनल ट्रेड लेते हो, जैसे स्विंग ट्रेडिंग होती है तो समझ में आता है। अदरवाइज मार्केट में अभी भी ग्लोबली अभी भी जो सिचुएशंस हैं that are not basically into the favour of stock markets. और कभी भी एक अगर एक ऐसा पॉइंट ट्रिगर होता है जो जैसे फरवरी ट्वेंटी फोर्थ को हुआ था इसी साल यूक्रेन रशिया का, इस तरीके से अगर यूएसए की तरफ से कोई इनिशिएशन होता है कोरिया की तरफ या चाइना की तरफ, तो मार्केट बहुत तेजी से सिंक होते हुए नजर आएंगे। इस बात को प्योरली ध्यान में रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कंसिडरेशन में रहना चाहिए आपके, हमारे और उन सभी के। I hope ये पॉइंट आप समझ पाए होंगे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतने ही। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। मिलूंगा बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Thank you, bye bye.